Gautam online study YouTube channel को सब्सक्राइब करें, रेड बटन पर क्लिक करके लाइक करें सभी वीडियो को और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को। और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें जिससे अपडेट मिलती रहे।
Hello everyone, Gautam online study YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम जानेंगे यूएनओ के बारे में, संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिलेगी। आप वीडियो को सिर्फ लास्ट तक देखें, ठीक है। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि और वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, बाकी बातें हम लास्ट में करेंगे, तो आप लास्ट तक बस देखते रहें। तो देखिए, United Nation Organisation, League of Nation की विफलता तथा द्वितीय विश्व युद्ध के कारण सन 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की स्थापना की गई। कब की गई? सन 1945 में, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई। 24 अक्टूबर को यूएनओ डे भी मनाया जाता है, United Nation Organisation Day celebrate किया जाता है 24 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, यूनाइटेड नेशन शब्द का प्रतिपादन अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के द्वारा किया गया था यूनाइटेड नेशन शब्द का प्रतिपादन, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है। कहाँ? सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर किए गए थे संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर, ठीक है। फिर देखें आगे तो संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर सर्वप्रथम 50 सदस्य राष्ट्र प्लस पोलैंड, जो कि कुछ समय बाद ने हस्ताक्षर किए थे, ठीक है। तो शुरुआती समय में टोटल 51 सदस्य राष्ट्र देश थे, ठीक है। फिर क्या है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में 19 चैप्टर हैं और 111 आर्टिकल शामिल थे, ठीक है। फिर देखें नेक्स्ट, तो अब हम भारत की बात करते हैं कि भारत कब सदस्य बना संयुक्त राष्ट्र संघ का। तो भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य 30 अक्टूबर 1945 को बना और जो शुरुआती समय में 51 सदस्य थे देश, उनमें भारत भी शामिल था, ठीक है। फिर देखें नेक्स्ट, अब हम देखते हैं वर्तमान समय में कितने सदस्य हैं। तो सबसे पहले 191 फर्स्ट में 191 मेंबर जो बना यूएनओ का, स्विट्जरलैंड बना 2002 में। फिर 192 मेंबर कौन सा बना? मॉन्टेनेग्रो बना 2006 में। और फिर 193 मेंबर जो बना साउथ सूडान 2011 में, ठीक है। साउथ सूडान बना 193 मेंबर। तो वर्तमान समय में जो यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ के मेंबर हैं कितने हैं?
थ्री मेंबर हैं, ठीक है, वर्तमान समय में। याद रखें आप, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। फिर नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है? यूएनओ का न्यूयॉर्क शहर में है यूएनओ का हेडक्वार्टर, ठीक है, और मैनहट्टन द्वीप पर स्थित है। यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर के मैनहट्टन द्वीप पर स्थित है, ठीक है। फिर और अगर हम बात करें डीप नॉलेज, जो कि एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नहीं है, पर मैं आपको बता रहा हूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय सत्रह एकड़ जमीन पर बना है तथा जिसकी उनतालीस थर्टी नाइन थर्टी नाइन मंजिला इमारत भी है, ठीक है, उनतालीस मंजिला इमारत है यूएनओ के मुख्यालय की, ठीक है। फिर आगे देखते हैं नेक्स्ट, ये देखिए आप यूएनओ। अब देखते हैं हम संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा छह भाषाओं को, कौन-कौन सी, Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश औपचारिक भाषाओं का दर्जा दिया गया है। कितनी भाषाओं को? छह भाषाओं को, ठीक है। फिर नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम बैठक कब हुई? जनवरी 1946 में हुई। कहाँ हुई? वेजमैन वेस्टमिंस्टर सेंटर हॉल लंदन में हुई, ठीक है, सेंटर हॉल में। और फिर नेक्स्ट देखें तो महासभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो न्यूयॉर्क में हुई अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, 1952 अक्टूबर में हुई महासभा की प्रथम बैठक न्यूयॉर्क में। फिर देखते हैं नेक्स्ट, तो फिर नेक्स्ट है कि 20 नवंबर 2002, 20 नवंबर 2002 में संयुक्त राष्ट्र संघ में मृत्युदंड की समाप्ति के लिए एक प्रस्ताव लाया गया। कहाँ? महासभा में, जिस पर 110 पक्ष में तथा उनतालीस विपक्ष में वोट पड़े, ठीक है, तथा 36 ऐसे थे जिन्होंने वोट नहीं किया। और भारत जो था, भारत देश जो था वो विपक्ष में था, ठीक है, जो प्रस्ताव लाया गया था उसके विपक्ष में था भारत। यह एक नॉन बाइंडिंग रिजुलेशन था, ठीक है, नॉन बाइंडिंग रेजुलेशन था। फिर देखते हैं नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट है महासभा, जनरल असेंबली। तो क्या देखा मैंने? जनरल असेंबली। तो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे जनरल असेंबली के? पॉल हेनरी स्पैक, ठीक है, पॉल हेनरी स्पाक थे फर्स्ट जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट, जो कि बेल्जियम के थे। प्रेजेंट में प्रेसिडेंट कौन है जनरल असेंबली का? तो पीटर थॉम्सन है, जो कि फिजी के हैं, ठीक है, पीटर थॉम्सन। फिर देखें नेक्स्ट, तो महासभा की प्रथम बैठक 10 जनवरी 1946 को वेस्टमिनिस्टर सेंट्रल हॉल लंदन में आयोजित की गई थी, जिसमें 51 देशों के प्रतिनिधि शामिल थे, इक्यावन देशों के प्रतिनिधि शामिल थे। और क्या बोला गया है, महासभा में प्रत्येक सदस्य देश पांच प्रतिनिधि भेज सकते हैं, परंतु उनका वोट केवल एक ही होता है।
और प्रत्येक वर्ष नियमित सत्र की शुरुआत पर महासभा में एक नए अध्यक्ष, 21 उपाध्यक्ष और महासभा के सात मुख्य समितियों के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य जो होते हैं देशों में से महासभा के अध्यक्ष का चुनाव नहीं किया जाता। जो पाँच सदस्य देश हैं सुरक्षा परिषद के, सिक्योरिटी काउंसिल के, उनके देशों में से महासभा के अध्यक्ष का चुनाव नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये बात भी आप ध्यान में रखें। फिर नेक्स्ट है कि श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन है, 1953 में आठवीं अध्यक्ष चुनी गई थी और वह भारत की वह प्रथम महिला अध्यक्ष थी तथा प्रथम भारतीय अध्यक्ष भी थी, ठीक है, प्रथम महिला अध्यक्ष भी थी और प्रथम भारतीय अध्यक्ष भी थी विजयलक्ष्मी पंडित। फिर देखिए नेक्स्ट है कि अर्जेंटीना इकलौता ऐसा देश है जहाँ से महासभा के लिए दो बार अध्यक्ष चुने गए। कब कब? 1948 में और 1988 में, ठीक है, दो बार अध्यक्ष चुने गए महासभा के लिए अर्जेंटीना से। फिर नेक्स्ट है कि महासभा का वर्ष में कम से कम एक बार सत्र बैठक जो होती है, एक बार कम से कम बैठक आयोजित करना आवश्यक होता है, ठीक है। फिर देखें नेक्स्ट, तो नेक्स्ट है सुरक्षा परिषद, सिक्योरिटी काउंसिल। सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें से पाँच स्थायी सदस्य होते हैं तथा दस अस्थायी सदस्य होते हैं, ठीक है। और इनका चुनाव कितने वर्ष के लिए किया जाता है? तो दो वर्ष के लिए इनका चुनाव किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्या है कि दस अस्थायी सदस्यों का चुनाव एक साथ नहीं होता, बल्कि पाँच सदस्यों का एक बार तथा पाँच सदस्यों का अगले साल के क्रम में होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य कौन-कौन से देश हैं? तो अमेरिका है, फ्रांस है, यूके है, रसिया है और चाइना, ठीक है। कितने सदस्य हैं? पाँच सदस्य हैं स्थायी और दस जो हैं अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान में रखें। तो कौन-कौन से स्थायी सदस्य हैं जरूर याद रखें, अमेरिका, फ्रांस, यूके, रसिया और चाइना, ये स्थायी सदस्य हैं, ठीक है। और जो भारत है सुरक्षा परिषद में सात बार अस्थायी सदस्य रह चुका है, ठीक है, अस्थायी सदस्य सात बार रह चुका है भारत। फिर देखें नेक्स्ट की सुरक्षा परिषद के पांचों जो स्थायी सदस्यों के पास एक विशेष अधिकार होता है, कौन सा? वीटो पावर, ठीक है। वीटो पावर एक विशेष अधिकार है पांचों स्थायी सदस्यों के पास। इस अधिकार आर्टिकल 27 के द्वारा सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य किसी भी प्रस्ताव को निरस्त कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आगे देखेंगे कि कितने बार यूज किया गया वीटो पावर, ठीक है। तो total 269 times, total 269 times use किया गया वीटो पावर टिल 2012, ठीक है, 2012 तक इतनी बार किया गया। अब देखते हैं आगे।
तो देखिए यूएसएसआर रसिया 127, यूएसए 83, यूके 32, फ्रांस 18 और चाइना 9 ठीक है। तो 2012 तक इतनी इतनी बार वीटो पावर का यूज़ किया गया, ठीक है। फिर देखें नेक्स्ट कि अमेरिका ने लगभग 45 बार वीटो का प्रयोग मध्य पूर्व से संबंधित विषयों तथा इजराइल के विषय में किया है, ठीक है। और सुरक्षा परिषद में वीटो पावर की मांग यूएसएसआर लीडर जोसेफ स्टालिन द्वारा, जोसेफ स्टालिन द्वारा याल्टा कॉन्फ्रेंस याल्टा कॉन्फ्रेंस के दौरान किया गया था फरवरी 1945 में, ठीक है। याल्टा कॉन्फ्रेंस के दौरान किया गया था यूएसएसआर लीडर जोसेफ स्टालिन के द्वारा वीटो पावर की मांग, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, तो अब थर्ड है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है। और ये थर्ड है, वर्तमान में आर्थिक एवं सामाजिक परिषद के सदस्य संख्या कितनी है? 54 है और प्रारंभ में इसकी सदस्य संख्या जो थी 18 थी, ठीक है। 1966 ईस्वी में संशोधन के बाद 27 तथा फिर 1973 ईस्वी के संशोधन के बाद 54 कर दी गई। इनके सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये तीन वर्ष का होता है, ठीक है। और यह एक स्थायी संस्था है और इसके एक तिहाई सदस्य प्रतिवर्ष पदमुक्त होते हैं, परंतु अवकाश ग्रहण करने के बाद अवकाश ग्रहण करने वाला सदस्य पूर्ण रूप से निर्वाचित हो सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बैठक वर्ष में दो बार होती है, अप्रैल में न्यूयॉर्क में तथा जुलाई में जिनेवा में होती है, ठीक है। आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बैठक, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल की बैठक अप्रैल में न्यूयॉर्क में होती है तथा जुलाई में जिनेवा में होती है, दो बार, ठीक है, वर्ष में। फिर देखते हैं नेक्स्ट। फिर नेक्स्ट है प्रन्यास परिषद, ट्रस्टीशिप, ठीक है। तो 1994 ईस्वी में अमेरिका द्वारा प्रशासित प्रशांत द्वीप पलाऊ के स्वतंत्र होने के साथ ही प्रन्यास परिषद ट्रस्टीशिप के कार्य लगभग समाप्त हो गए हैं और यह संस्था फिलहाल में क्रियाशील नहीं है, ठीक है। जिन देशों को न्यास का भार सौंपा गया था वह देश है Australia, New Zealand, America and Britain, ठीक है। तो यह संस्था क्रियाशील नहीं है और जिनको भार सौंपा गया था वह देश कौन कौन से? तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका और ब्रिटेन थे, ठीक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट।
फिर नेक्स्ट है और लास्ट है, इम्पोर्टेंट है ये भी, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल ऑफ जस्टिस आईसीजे। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हेग हीदर, हेग नीदरलैंड, सॉरी, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हेग नीदरलैंड में 3 अप्रैल 1946 को की गई थी, ठीक है, 3 अप्रैल 1946 को की गई थी। फिर देखें तो इसमें न्यायाधीशों की संख्या 15 रखी गई थी। इनकी नियुक्ति 9 वर्षों के लिए होती है और प्रत्येक 3 वर्ष बाद 5 न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं, ठीक है, प्रत्येक 3 वर्ष बाद। किसी एक देश से 2 न्यायाधीश एक साथ इसमें पद ग्रहण नहीं कर सकते हैं और न्यायाधीश अपने में से ही किसी एक को अध्यक्ष के पद पर तथा उपाध्यक्ष को 3 वर्ष के लिए चुनते हैं, ठीक है, अपने में से ही किसी एक को अध्यक्ष के पद पर और उपाध्यक्ष को 3 वर्षों के लिए चुनते हैं, ठीक है। न्यायालय का जो कोरम संख्या कितना है, 9 है, ठीक है, 9 है न्यायालय, न्यायालय का कोरम संख्या। न्यायाधीश की योग्यता की अगर हम बात करें तो उस, उसके अपने देश के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता ही होती है, न्यायाधीश की योग्यता, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है कि आईसीजे का जज अन्य कोई पद धारण नहीं कर सकता है और आईसीजे के जज को पद से हटाने के लिए अन्य 14 जजों के सहमत की आवश्यकता होती है, ठीक है। 14 जज जो होते हैं उनके सहमत की आवश्यकता होती है पद से हटाने के लिए। फिर देखिए नेक्स्ट है कि इस न्यायालय में भारत की ओर से नागेंद्र सिंह अध्यक्ष पद पर रह चुके हैं तथा आर एस पाठक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर, कर, कर चुके हैं, ठीक है, आर एस पाठक। फिर देखिए नेक्स्ट है कि आईसीजे में जजों की नियुक्ति का अनुपात इस प्रकार से है, 3 जजेस फ्रॉम एशिया, 3 Africa, 2 Latin America, 2 Eastern Europe और 5 वेस्टर्न यूरोप, ठीक है। तो इस रेशियो में जजों की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है तो चाइना के अलावा सभी, चाइना के अलावा सभी पी फाइव कंट्री के जज आईसीजे में रह चुके हैं, ठीक है। चाइना के अलावा सभी कंट्री के जज रह चुके हैं आईसीजे में। फिर देखते हैं नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट है सचिवालय, ठीक है। तो अब सचिवालय के बारे में जानते हैं कि सचिवालय जो होता है यूएनओ के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटेरेस हैं, ठीक है। सचिवालय के वर्तमान महासचिव कौन हैं? तो एंटोनियो गुटेरेस हैं। ये देखिए आप, ये देख सकते हैं।
अब सचिवालय का जो प्रमुख महासचिव होता है, जिसे महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर पाँच वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त किया जाता है। महासचिव को दोबारा भी नियुक्त किया जा सकता है और घोषणा पत्र के अनुसार महासचिव संगठन का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है कि कॉफ़ी अन्नान, जो कि घाना के हैं, कॉफ़ी अन्नान, तो कार्यकाल के दौरान उप महासचिव पद की शुरुआत की गई थी। जब कॉफ़ी अन्नान, जो कि घाना के हैं, इनके कार्यकाल के दौरान उप महासचिव पद की शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो आप ये याद रखें कि यूएनओ के वर्तमान महासचिव कौन हैं, तो एंटोनियो गुटरेस हैं। मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक बताऊंगा भी कि शुरू में फर्स्ट कौन थे महासचिव और वर्तमान का तो मैंने आपको बता ही दिया कि एंटोनियो गुटरेस हैं, ठीक है, जो पुर्तगाल के। फिर देखते हैं, तो ये देखिए अब हम आपको लिस्ट दिखाते हैं सेक्रेटरी जनरल की, ठीक है, फर्स्ट से। तो पहले थे ट्रिगवे ली, ठीक है, त्रिगवेली, त्रिगवेली थे फर्स्ट 1946 टू 1952, जो कि नॉर्वे के थे त्रिगवेली। नेक्स्ट, नेक्स्ट थे सेकंड डैग हैमर हैमर्क्सजोल्ड, ठीक है, डैग हैमर्क्सजोल्ड थे जो कि 1953 से 1961 तक थे, स्वीडन के थे, ठीक है। फिर थर्ड है यू थांट, यू थांट जो कि 1961 टू 1971 थे, ठीक है, ये बर्मा म्यांमार के थे। और फिर नेक्स्ट है कुर्ट वाल्डेहिम, कुर्ट वाल्डेहिम जो कि 1972 1981 तक थे, ऑस्ट्रिया के थे, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट है फाइव नंबर के, तो जेवियर प्रेजडे क्वेलर, ठीक है, जो कि 1982 से 1991 तक थे, पेरू के थे, ठीक है। तो मैं आपको बता तो रहा हूँ पर इतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, सिर्फ फर्स्ट और प्रेजेंट यही पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। फिर सिक्स नंबर थे बुटरस, बुटरस घाली थे जो कि इजिप्ट के थे। और सेवन नंबर थे काफ़ी अन्नान जो कि घाना के थे, ठीक है, इनका निधन भी हो गया है अभी इसी ईयर समथिंग जुलाई या अगस्त मंथ में, ठीक है, इनका निधन हो गया है, काफ़ी अन्नान जो कि घाना के हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है बान की मून 2007 से 2016 जो कि साउथ कोरिया के थे, ठीक है। अब है वर्तमान समय में जो है एंटोनियो गुटरेस, एंटोनियो गुटरेस है वर्तमान समय में जो अभी कार्यभार संभाले हुए हैं 2017 से और पुर्तगाल के हैं, ठीक है, एंटोनियो गुटरेस। तो आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया यूएनओ के बारे में पूरी जानकारी दी, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन पे ज़रूर क्लिक कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि जब वीडियो अपलोड हो तो आपको जानकारी मिल सके, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you friends.